नमो विष्णुपदाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते जयपताका स्वामिनीति नामिने। नमो आचार्यपदाय निताय कृपाप्रदायिने गौरकथाधामोदय नगरग्रामतारिणे। नमो विष्णुपदाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्तस्वामिनीति नामिने। नमस्ते सरस्वती देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे। वञ्चाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्येव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। हे कृष्ण करुणा सिन्धु दीनबन्धु जगत्पते गोपेश गोपिकान्त राधाकान्त नमोऽस्तुते। तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे। तो श्री उपदेश अमृत के ये तीसरे श्लोक है और इससे पहले जो श्लोक हैं पहले और दूसरे, तो भक्तों की याद है जो बाकी जो श्लोक हैं?
वाचो वेगम मनसा क्रोध वेगम।
हाँ, जो पहले वाला श्लोक है वो वाचु बेगम मनुष्य क्रोध बेगम उदार उपस्थ बेगम, हम्म?
जीवा वेगोदर
जीवा बेगम उदार उपस्थ बेगम।
एतानि वेगानि विषयेत धीर।
विष्यते धीरः।
और दूसरे श्लोक क्या है?
अत्याहार प्रयासश्च प्रजल्पो नियमाग्रह
प्रजल्पनियमाग्रह जनसंगश्च लौल्यं च षड्वृत्ति विनश्यति।
विनश्यति।
तो पहले श्लोक में इंद्रियों की बेग बेगों के बारे में बताए हैं पहले श्लोक में। दूसरे श्लोक में क्या बताए हैं? हाँ,
ओवर ईटिंग और उसमें जो सिक्स
ओवर एंडेवरिंग जो सिक्स
अनर्थक प्रयास, अनर्थक प्रयास के बारे में बताए हैं।
हर चीज के
तो ये दोनों क्या है?
हर्डल्स हैं भक्ति में।
भक्ति के विनाशक। हाँ, ये दोनों पहले श्लोक और दूसरे श्लोक में भक्ति विनाशक जो वस्तुएँ है जिसके साथ जीव, बद्ध जीव पूर्णतः फंसे हुए हैं। तो तीसरे श्लोक में इसका उपाय बता रहे हैं। हम्म, क्या है? षड्वीर भक्ति प्रसीदति। हम्म, तो तीसरे श्लोक हम सब लोग एक बार बोल सकते हैं। उत्साह निर्चया धैर्यात् तत्तत् कर्म प्रवर्तनात् संग त्यागात् सतो वृत्ते षड्भिर्भक्ति प्रसीदति। तो इसमें छह प्रकार, हर जगह में छह प्रकार दिए हैं। पहले श्लोक में छह है, षड्वीर भक्ति विनश्यति, दूसरे में फिर छह है, और तीसरे श्लोक में भी छह हैं। तो अनुवाद में क्या बता रहे हैं? शुद्ध भक्ति को संपन्न करने में सह सिद्धांत अनुकूल होते हैं। ये भक्ति के अनुकूल हैं जो छह सिद्धांत हैं। क्या है? उत्साही बने रहना, निश्चय के साथ प्रयास करना, धैर्यवान होना, नियामक सिद्धांतों के अनुसार कर्म करना, यथा श्रवण, कीर्तन, विष्णु स्मरण आदि। पांचवा, भक्तों की अभक्तों की संगत छोड़ देना तथा पूर्ववर्ती आचार्यों के चरण चिन्हों पर चलना। ये छह सिद्धांत निस्संदेह शुद्ध भक्ति की पूर्ण सफलता के प्रति आश्वस्त करते हैं। लास्ट वीक के हमारे चर्चा में क्या था? लास्ट वीक के चर्चा में
अभिमान था ना?
हुँ?
दास अभिमान। दास अभिमान।
तो उसके साथ अगर एक कनेक्ट करे तो इसमें क्या पाए जाते हैं? शुद्ध भक्ति की पूर्ण सफलता की आश्वस्त करते हैं, आश्वासन देते हैं। तो दास अभिमान जब हमें होगा तो वो भी यहीं पे आके हम रुके थे कि भगवान के दास कौन होते हैं? जो शुद्ध भक्ति के स्तर पर पहुंचते हैं। तो ये छह प्रकार के जो विधियां हैं इसमें हमें क्या प्रदान करेंगे?
आश्वासन।
शुद्ध भक्ति की पूर्ण सफलता के आश्वासन देंगे, फल नहीं देंगे, आश्वासन देंगे। तो भक्ति में हम आए, भक्ति का आचरण कर रहे हैं, पालन कर रहे हैं, लेकिन स्वाद क्या है? स्वाद बढ़ रहे हैं हमें हमारे भक्ति में। अगर स्वाद नहीं बढ़ रहे हैं, इसका मतलब कहीं ना कहीं कुछ गड़बड़ है। तभी गड़बड़ क्या है? भौतिक समाज में हमारा सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या है? जब तक हमारे कोई बखान ना करे तब तक वो आदमी हमारे लिए सही नहीं है। और ये है भौतिक संसार के बीमारी के जड़। सनातन गोस्वामी एक बार दुखी हो गए, नहीं सॉरी, हरिदास ठाकुर दुखी हो गए। क्यों? जब पुरी में थे तब चैतन्य महाप्रभु पूछे कि तुम्हारे दुख का कारण क्या है? तो हरिदास ठाकुर बताए कि मेरे दुख का कारण है ये कि आप सनातन गोस्वामी को अपना समझ रहे हो और मुझे अपना नहीं समझ रहे हो। तब चैतन्य महाप्रभु बोले कि आप मेरे वय वयोवृद्ध है, ज्येष्ठ है, आप मेरे ज्येष्ठ हैं और मैं उसी हिसाब से आपके सम्मान करता हूँ, तो आपको ऐसे क्यों लग रहा है कि मैं आपको अपना नहीं समझ रहा हूँ? तब हरिदास ठाकुर बताते हैं कि आप सनातन गोस्वामी को शिक्षा दिया और मुझे ग्लोरीफाई किया। तो लास्ट वीक एक चर्चा में हमें बताए थे कि शिक्षा केवल दो व्यक्ति को दिया जा सकता है, शिष्य और संतान।
क्यों? क्योंकि अपनों में से सबसे ज़्यादा अपना यही दो व्यक्ति है। और जब तक व्यक्ति अपना नहीं है तब तक हम किसी को शिक्षा नहीं प्रदान कर सकते। तो हरिदास ठाकुर चैतन्य महाप्रभु को ये उदाहरण यहाँ पर दर्शाए। मेरा थोड़ा सा ये प्रॉब्लम है, सॉरी, क्षमा करना। मैं अगर किसी टॉपिक में बात करूँगा तो मैं कोई और चला जाऊँगा, तो वापस ला आके फिर वहाँ पे आना मेरे मेरे लिए भी भारी पड़ जाता है। कभी कभी आप लोगों को पूछूंगा कि मैं था कहाँ पे। <laughs> तो इसका कारण क्या है, उत्साह हमारे अंदर है। जब जन्माष्टमी का यहाँ पे तो ईमेल आते हैं, जन्माष्टमी का फेस्टिवल नज़दीक आते हैं, रथ यात्रा फेस्टिवल नज़दीक आते हैं, गौर पूर्णिमा आते हैं, तो हमारे मन में एक उत्साह ये स्पॉन्टेनियस है, स्वाभाविक रूप से हमारे अंदर आ जाते हैं। पर उत्साह के बाद क्या है, उत्साह होता है, सेवा करते हैं, पर वो जो एक पूर्णता, एक उसमें एक आनंद आस्वादन करना, वो प्राप्त नहीं हो पाते। पहले मैं यही पूछना था कि आनंद आ रहा है कि नहीं हमारे भक्ति में, उत्साह हमारे में है। तो इसका एक छोटा सा उदाहरण के तौर पर हम देख सकते हैं। उत्साह होने से ही नहीं चलेगा, उत्साह को कैसे करना है ये हमें सीखना जरूरी है। उत्साह है पर उत्साह को हम अगर बुद्धिमत्ता के साथ अगर परिचालना नहीं किया तो हमें वो उत्साह का जो फल है वो हमें प्राप्त नहीं हो पाएगा। हाँ? अगर किसी के मन में आया कि हाँ जगन्नाथ जी का रथ यात्रा आ रहा है तो मुझे उनको भोग लगाना है, अभी भोग लगाना है, सब्जी वगैरह सब कुछ इकट्ठा करके किचन में जाके बर्तन साफ सफाई करके सब रेडी करके सब्जी काट भी दिया, सब तैयार कर दिया, गैस भी ऑन कर दिया, सब कुछ कर दिया, पर आखिर में क्या हुआ, कौन से सब्जी में कौन सा मसाला जाएगा इस बारे में आइडिया नहीं है। तो क्या सब्जी सही तरह से बन पाएगा? अगर सही तरह से नहीं बनेंगे और हम अपने भावनात्मक दृष्टि से बना के कुछ भी किसी तरह से बना के भगवान को भोग लगाएंगे, क्या भगवान संतुष्टि के साथ ले पाएंगे?
कुकिंग का एक कृष्ण लीला में एक कहानी है, मुरली वृष्टि करके एक कृष्ण लीला है। तो उसमें सुबल राधा रानी को अपने ससुराल से निकालने के लिए राधा रानी का वेश धर के वो जाते हैं और राधा रानी को सुबल के वेश बना के अपने घर से निकाल देते हैं। तो जब उनका कुकिंग के बारी आए, अभी राधा रानी को कुकिंग करना है और राधा रानी बन के तो लड़का बैठा हुआ है अंदर, तब उनके सासू मतलब बताए कि आप जाओ कुकिंग करो। अभी ठीक है कुकिंग करें, अभी उनको आधा पता है नहीं। तो वहाँ पे एक भजन है, भजन में लिखा है, साकेते सुकुता दिल, हाँ, साकेते सुकुता दिल झोलेते अम्बल, परमान्ने फोरन दिए राधिसे सुबल। बंगाली लोग समझ पाएंगे। हाँ, जहाँ पे एक सारा बंगाली आइटम है एक्चुअली। सुक्ता बनते हैं तीन चार प्रकार के सब्जी मिला के करेला के साथ। अभी जहाँ पे साग बनाना था वहाँ पे ये सुक्ता बना दिया, और जहाँ पे तड़का वाला सब्जी बनाने था वहाँ पे चटनी बना दिए, और सब्जी में फोरन ना डाल के, फोरन मतलब तड़का, तड़का ना दे के वो स्वीट राइस में तड़का दे के बना दिए। तो ये क्या है, ये तो चलो मजबूरी है, लेकिन हमारे बारे में अगर हम देखेंगे तो हमें उत्साह को बुद्धिमानी के साथ लेना है। इसी श्लोक के तात्पर्य में ही नीचे जाके श्रील प्रभुपाद बताए हैं। तो ये उत्साह हमारा है, पर हमें प्रॉपर इसको जो अप्लाइंग प्रोसेस हमें पता नहीं है, इसको किस तरह से करे, तो इसी वजह से ये उत्साह का जो फल है वो हमें प्राप्त नहीं हो पाते। तो इसलिए हमें क्या करना है, इसी श्लोक के जो आखिर में बताए हैं छठवां नियम, पूर्ववर्ती आचार्यों के चरण चिन्हों का अनुसरण करना। शास्त्र प्रमाण है, महाजन जन गत पंथा। तो इसलिए ये सिस्टम, अगर हम सिस्टमेटिकल नहीं जाएंगे, क्योंकि अभी आध्यात्मिक ज्ञान लास्ट वीक में हमारा ये चर्चा हुआ था कि हम जो भक्ति कर रहे हैं इसका लेवल क्या है। इसका लेवल के बारे में लास्ट वीक में चर्चा हुआ था कि हम शरीर और आत्मा में क्या अंतर है ये पहले हम जानते हैं।
तो शरीर है भौतिक विषय वस्तुओं से संबंधित और आत्मा जो है ये आध्यात्मिक विषय वस्तुओं से संबंधित। तो हमारा जो लेवल है ये भौतिक स्तर से पूर्णतः परे है। तो वो चीज़ हमें जब तक समझ में नहीं आएगा तब तक हमारा प्रॉब्लम क्या रहेगा? जो मूड ऑफ मटेरियल नेचर जो है, भौतिक गुणों का जो स्वभाव है। अभी किसी एक पीएचडी डॉक्टरेट को अगर आप बोलेंगे कि साहब हमारे घर आप आए तो आप ज़रा प्लीज़ मदद कीजिए, बर्तन वहाँ पे बहुत सारे पड़ा है, क्योंकि आज संडे फेस्ट हुआ तो इतना सारे भक्त लोग आए, प्रसाद लिया, तो आप ज़रा सा बर्तन साफ कर दीजिए, क्या वो मान लेगा इमीडिएटली? अरे हम पढ़े लिखे लोग हैं, हमें कुछ ऑफिशियल बताओ। किचन का हो तो औरतों का काम है, मूर्खों का काम है, हाँ इलिटरेट्स का काम है, यही बताएंगे। क्यों? उसमें ये भौतिक संसार के जो भौतिक नेचर है वो बताएगा। तो इसलिए भगवत ज्ञान, पिछले चर्चाओं में गुरु वंदना में इसी चर्चा हुआ था, जो भगवत ज्ञान क्या होता है, दिव्य ज्ञान हृदय प्रकाशित, दिमाग में नहीं, हृदय दिल में, अंत दिल में प्रकाश होते हैं, ब्रेड में नहीं, दिमाग में नहीं। इसलिए भक्ति विनोद ठाकुर अपने एक भजन में बताते हैं, कहते हैं जड़ो विद्या जत मायारो वैभव तुम्हारो भजने बाधा, अनित्य संसारे मोह जनमिया जीव के कराए गाधा। ये जड़ो विद्या का स्वभाव है, भगवत भक्ति में बाधा प्रदान करते हैं। तो ये आध्यात्मिक स्तर में जब तक हम नहीं आएंगे तब तक हम ये समझ नहीं पाएंगे। और आध्यात्मिक स्तर का नीति क्या है? हम्म? तद विद्धि प्रणिपातेन परिप्रश्नेन सेवया। आपको इतने पीसेंगे भक्ति जीवन में, भक्ति में हम अगर आ जाते हैं तो हमें सबसे पहले क्या होता है? पीसा जाता है। हालांकि ये बिल्कुल सही है, पर हमें लगता है क्यों? क्योंकि हम आए हैं दूसरा जगह से जहाँ पे अहं ममेति, सारे जो अहंकार के साथ जुड़े हुए सारे चीज़ें हैं वो सब हमारे अंदर है। भौतिक आकांक्षाएं, आशाएं, ये सारे इसका पूरा पहाड़ बना हुआ है हमारे ऊपर। और उस जगह से हम आए और यहाँ पे क्या बोल रहे हैं? तृणादपि सुनीचेन तरोरिव सहिष्णुना।
संभव है? और जब तक ये परिस्थिति नहीं आएगा तब तक हमारी समझ में ही नहीं आएगा कि हम करें कैसे। अभी बुद्धि के साथ उत्साह को चलाना है, कैसे चलाए? तो बुद्धि के साथ चलाने के लिए क्या करना है? महाजन जन गतो सपंथा। भले ही मेरे से मैं कितना भी एक्सपर्ट क्यों ना हूँ, पर फिर भी वरिष्ठों से हमें शिक्षा लेना है। कैसे? तद्विद्धि प्रणिपातेन, भगवद गीता में भगवान बताए हैं। तो उस तरह से आत्मसमर्पण पूर्वक जब हम किसी के पास जाएंगे तभी हमें भगवान के लिए कुकिंग करना ये साधारण कर्म नहीं है, कर्मजर लोगों के विषय नहीं है ये। तो इसलिए हमें ये सिस्टमेटिकल वे हमें इसको सीखना जरूरी है। जब तक हम इसको नहीं सीख पाएंगे तब तक हमें क्या रहेगा, ये प्रॉब्लम रहेगा। उत्साह तो है पर उसका आनंद नहीं मिल रहा है। क्यों? वही पहले मैं श्लोक में बताया था नारद जी का, ऐकांतिक हरेर भक्तिर उत्पात कल्पते। क्यों? स्मृति श्रुति पुराणादि पंचरात्र विधि बिना, विधान विधि के बिना अगर हम करना चाहेंगे, ऐकांतिक हरेर भक्ति भी अगर करते हैं तो समाज में केवल उत्पात ही मचाएगा, कारण नहीं होगा, हम्म, फल नहीं प्राप्त होगा। तो उत्साह को हमें प्रॉपर तरीका से उसको इस्तेमाल करना है, तभी हमें इसका फल प्राप्त होगा। और उत्साह के साथ साथ क्या करना है? निश्चय। अभी निश्चय क्या है? निश्चय है दृढ़ता, दृढ़ता है जानकारी के साथ। हम्म? तो दृढ़ता कैसे? समझ लिया हमें वृंदावन जाना है, उत्साह है मन में, अरे पब्लिक हॉलीडे आ रहा है तो चलो वृंदावन घुमाते हैं, तो चलो दिल्ली से नज़दीक है, चलो दिल्ली से ही ले लेते हैं, दिल्ली से नज़दीक है तो हम चलो वृंदावन हो आते हैं। अभी पब्लिक हॉलीडे आ रहा है तो तीन दिन का छुट्टी मिल गया तो हम वृंदावन आते हैं, बहुत बड़ा उत्साह है। और उत्साह से क्या किया, गाड़ी में बैठ गए। लेकिन गाड़ी से, गाड़ी में बैठने से, उत्साह के साथ गाड़ी में बैठने से पहले एक काम और भी हमें करना है। क्या है? हमें निश्चय कर लेना है कि हम गाड़ी लेके जिस रास्ता से जा रहे हैं, क्या ये रास्ता हमें वृंदावन ले जाएगा?
निश्चय ये नहीं है कि मैं जाऊंगा ही जाऊंगा, नहीं, निश्चय ये है कि हमारा डेस्टिनेशन क्या है, वृंदावन। तो ये रास्ता हमें वृंदावन लेके जाएगा कि नहीं, ये हमें निश्चय होना चाहिए। अदरवाइज क्या होगा, उत्साह के साथ हम कहीं भी चल पड़े, हमें बहुत इच्छा है, हमें चल जाना है ट्रैवलिंग में, कहाँ जा रहे हो पता नहीं, तो क्या होगा, अंधागता अंधोई उपनियमान, हम आगे जाके बहुत उत्साह से ऐसे गड्ढा में गिरेंगे और वो बहुत तेज गति से गिरेंगे, क्योंकि उत्साह ज़्यादा है तो तेज़ गति से चलेंगे तो तेज़ गति से गिरेंगे। अगर हमें निश्चित नहीं है कि हम जा कहाँ रहे हैं, तो ये साथ साथ जरूरी है, उत्साह होनी चाहिए, साथ में निश्चय होनी चाहिए कि हम जाना कहाँ चाहते हैं। हमें सेवा करना है, उत्साह है, पर सेवा करे किसके, ये भी पता होना जरूरी है। क्यों? भुक्ति मुक्ति सिद्धि कामी, हम्म, सब बैठे हुए हैं आपको लपटने के लिए, अपने चंगुल में फंसाने के लिए। कहाँ कहाँ जाओगे? हम्म, तो ये सब बैठे हुए हैं। तो इसलिए हमें बहुत सावधानी के साथ हमें रास्ता चुनना है कि इस रास्ता में हम सेफली उत्साह के साथ अपना डेस्टिनेशन में पहुंचेंगे। और उसके बाद हमें क्या चाहिए,
Dharya.
हमने निश्चय कर लिया वृंदावन जाना है उत्साह के साथ, गाड़ी भी हायर कर लिया, रास्ता भी हो गया, चलो हम वृंदावन पहुंच गए। नहीं, रास्ता साढ़े तीन घंटे का है, रास्ता साढ़े तीन घंटा का है। तो ये नहीं है कि हमने उत्साह बढ़ा लिया, निश्चित कर लिया, हम वृंदावन पहुंच गए। धीरज रखना पड़ेगा, हम्म? रास्ता में कहीं रुकना पड़ेगा, बैर लगा हुआ है दुकान, अमरूद लगा हुआ है, उसका भी आनंद लेते लेते आपको जाना है, समय देना पड़ेगा, धैर्य। कई बार मैंने ऐसे कोई क्लासों में ऐसे सुना है, प्रश्न करते हुए भक्तों को, प्रभु जी पंद्रह साल हो गया जपा कर रहा हूँ पर अभी तक मन नहीं लगा पा रहा हूँ। चैतन्य महाप्रभु क्या बोलते हैं, कोटि जन्म करे यदि नाम संकीर्तन, तबु नहीं पाए कृष्ण पदे प्रेमधन। हमने पंद्रह साल से किया है, दो चार माला बदल भी लिया है, दो चार मन के फट भी गया है, रिपेयर भी कर लिया है, रिप्लेस कर लिया है, इतना जल्दी नहीं मिल सकते। करोड़ों जन्मों तक भी व्यक्ति अगर हरिनाम करते हैं तो भी कृष्ण प्रेम प्राप्त करना मुश्किल है। चैतन्य महाप्रभु का सिद्धांत है। पर उसके बाद फिर दोबारा और भी बोले हैं, डिसअपॉइंट होने की जरूरत नहीं है, आश्वासन है पीछे। आश्वासन क्या है?
এক কৃষ্ণ নামে জীবের যত পাপ হরে, জীবের কি সাধ্য আছে তত পাপ করে? एक बार कृष्ण बोल के अगर कृष्ण का नाम का उच्चारण करते हैं, जीव में सारे जिंदगी में इतना शक्ति नहीं है कि पूरा जीवन भर उतना पाप करे। इतना पाप एक बार कृष्ण बोलने से कट सकता है। पर प्रोसेस क्या है? प्रोसेस ये है, महाजन जो है, साधु लोग, आचार्य लोग, ये सिद्धांत तो बताए हैं, महाजन जन गत सपंथा, ये प्रोसेस है। जब ये प्रोसेस हम फॉलो करेंगे तभी हमें वो स्वाद मिल पाएगा। तो क्या है? उत्साह, निश्चय, धैर्य, तीन चीज़ कंप्लीट हो। धैर्य हमें रखना है, क्योंकि धैर्य किस लिए रखना है? हम हरिनाम तो अभी शुरू किए हैं, लेकिन हम जन्म कब शुरू किया है हमारे पास कोई रिकॉर्ड नहीं है कि कब से हमारा जन्म शुरू हुआ है और किस किस जुनी से हम भटक करके हम आए हैं, कितने बार हम मनुष्य जन्म प्राप्त किए हैं, कोई भी हमारे पास रिकॉर्ड नहीं है। तो एक ही जन्म में दो चार दिन आकर के भगवत गीता का दो पन्ना पलट करके, भागवतम के दो श्लोक सीख करके क्या हरिभक्ति हो जाएगा? इसलिए कोई श्लोक में एक ही, मैं को, कोई हफ्ता में मैं एक ही श्लोक बोलते आ रहा हूँ। कृष्ण यदि छोटे भक्त भक्ति मुक्ति दिया, तबु कृष्ण नादाय भक्ति राखे लुकाइया। कृष्ण सब कुछ हमें देते हैं, पर एक चीज़ नहीं देते, वो है भक्ति। तो इतना आसान नहीं है, पर हमें करना क्या है? निश्चय होनी चाहिए। निश्चयता के साथ धैर्य होना जरूरी है। धैर्य किस प्रकार के? छोटा हरिदास जब चैतन्य महाप्रभु के सेक्रेटरी थे, तो वो जब एक अन्याय किए थे, अपराध नहीं है, अन्याय किए थे, चैतन्य महाप्रभु का दुख हुआ। तो चैतन्य महाप्रभु बोले कि उसका मुख मैं नहीं देखना चाहता, उसको यहाँ से हटा दो और उसका कभी भी उद्धार नहीं हो सकता। महाप्रभु दुखी हो गए, स्वयं भगवान दुखी हो गए, तो और उनका सेक्रेटरी तो मुकुंद दत्त और भी कुछ भक्त थे, वो लोग मिलकर, वो हरिदास, छोटा हरि, दो हरिदास है, एक छोटा हरिदास है, एक बड़ा हरिदास है। तो बड़ा हरिदास जो है, जो हरिदास ठाकुर, नामाचार्य हरिदास ठाकुर है, तो चैतन्य महाप्रभु उनके बारे में पूछना छोड़ दिए। और भक्त लोग चिंतित हैं, भक्तों का स्वभाव क्या है, साधु स्वभाव ही, परो दुखे दुखी है? तो भक्त लोग चिंता कर रहे थे कि हरिदास का अभी क्या होगा, चैतन्य महाप्रभु नाराज हो गए तभी क्या होगा। पर जब भी मौका मिलते थे तो चैतन्य महाप्रभु के उनके जो क्लोज पार्षद और थे वो लोग रिक्वेस्ट करते थे कि प्रभु वो मूर्ख है, नालायक है, आप उसको कृपा कर दीजिए। बोले नहीं, उसके मेरा नाम भी मत लो। तो मुकुंद दत्त एक बार चैतन्य महाप्रभु का जाके बहुत विनम्रता से उन्हें पूछे कि प्रभु मुझे एक आप बात बताइए कि आप उसको देखे नहीं, वो नालायक है, आपका देखने लायक नहीं है, वो बहुत मतलब गिरे हुए बंदा है और मैं भी नहीं चाहता कि आप उसको देखें। आप सन्यासी होकर के आप क्यों ऐसे पापी का दर्शन करेंगे, आप भी उसको मत देखिए, मैं भी कहता हूँ। पर मैं एक चीज़ जानना चाहता हूँ कि क्या आपकी कृपा उसको कभी मिल पाएगा, ऐसे कोई रास्ता है कोई? मैं मतलब अपना श्योरिटी के लिए मैं पूछ रहा हूँ, उसको मैं नहीं बता रहा हूँ, पर मैं अपनी श्योरिटी के लिए कि आपके कृपा पाने का कोई रास्ता है। तो चैतन्य महाप्रभु मुकुंद दत्त को बोले कि एक इमली के पेड़ में जितना पत्ते हैं उतने जन्म के बाद उसको मेरा कृपा मिलेगा। इमली का पेड़ तो आपने देखा होगा, और मैंने देखा कि इमली का पेड़ 125 साल पुराना और पूरा आधा गांव घेर लिया। अभी उसके साथ अगर तुलना की जाए, और उसके पत्ता का तो पता है <laughs> इमली का पत्ता, तो उसके साथ तुलना की जाए तो hopeless, there is no hope to get mercy of Lord Chaitanya, कोई चारा नहीं है। पर फिर भी छोटा हरिदास इस बात को सुन के उद्दंड कीर्तन कर रहे थे, नाच रहे थे। क्यों?
आश्वासन।
उनके एक आश्वासन हुआ था कि कभी ना कभी किसी जन्म में चैतन्य महाप्रभु मुझ पर कृपा करेंगे। कब करेंगे, कितना जन्म में, वो मैटर नहीं रखा उनके लिए। तो ये होप हमारे, हमारे लिए होना चाहिए। अगर भगवत भक्ति हमें करनी है, भगवान के कृपा हमें प्राप्त करना है, तो हमें क्या करना है, अपने आप को इस तरह से प्रस्तुत करना है कि इस संसार के सृष्टि में अगर सबसे नालायक कोई जीव है वो मैं हूँ। तो मुझ पर अगर महा भगवान के कृपा प्राप्त होगा, मुझ पर अगर वर्षित होगा कृपा, तो वो सबसे आखिर में होगा।
तो इसका मतलब क्या है? मुझे यहाँ से छोड़ के जाना नहीं किसी भी हालत में। निश्चय क्या है? किसी भी हालत में मुझे यहीं पे ही रहना है। जेन तेन प्रकारेण मन कृष्ण निवेशयत, किसी भी हालत में हो, ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है। थोड़ा सा शब्द अगर कोई भी किसी व्यक्ति ने कुछ भी हमें बोल देते हैं, हमें सहन नहीं होता। हाँ? ये हमारा स्वभाव है, भौतिक संसार के ये नियम है, ये स्वभाव है। लेकिन हमें इस स्तर से ऊपर आना है अगर भक्ति हमें करना है। भक्ति का स्वाद अगर हमें प्राप्त करना है तो हमें यही करना है। और बार बार शास्त्र में हमें यही शिक्षा दिए हैं, चैतन्य महाप्रभु यही शिक्षा दिए हैं। पहले चैतन्य महाप्रभु अब देखिए, पहले प्रोसेस बताए हैं, चेतोदर्पण मार्जन पहले श्लोक में, दूसरे श्लोक में महिमा बताए हैं, मार्जन किससे करोगे, आर सेवन चाहिए, क्या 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 होते हैं ना कुछ चीज़ें में, जीभ चाहिए, किससे साफ होगा, किससे ज़्यादा साफ होगा, किससे ज़्यादा घिसने से जल्दी साफ होगा। तो इसे चैतन्य महाप्रभु किससे साफ करना है वो भी बताए हैं, नाम नाम करी बहुधा, ये सबसे अच्छा मेडिसिन मेडिसिन है, इसको थोड़ा सा डालोगे तो थोड़ा सा रगड़ दोगे पूरा साफ हो जाएगा। हाँ? और उसके बाद क्या बताए हैं, करना कैसे है, तीसरे में, हाँ? तीसरा में, तीसरे श्लोक में क्या बताए, कैसे करना है, मूड क्या है, तृणादपि सुनीचेन, अपने आप को इस पोजीशन में लाना है और उसके बाद क्या करना है, इस लेवल में अपने आप को बनाए रखने के लिए क्या करना है, ना धनंग ना धनंग ना सुंदरी कविता, ये श्लोक चौथा श्लोक में आते हैं। तो देखिए सिद्धांत है, सिद्धांत लैया भजे, हाँ, सिद्धांत मानिया चित्ते ना करो अलस, इहा होइते कृष्ण लागे सुदृढ़ मानस, ये सिद्धांत है। और हमें भक्ति करना है ओ सिद्धांत मानिया चित्त, सिद्धांत तो क्या है पहले हमें ये जानना है और चित्त अपना हृदय में इसको डालना है और इसमें आलस नहीं करना है। सिद्धांत को जान के उसको पालन करने में आलस नहीं करना चाहिए। अगर आलस करेंगे तो वो फल प्राप्त नहीं होगा। अगर आ, बिना आलस किए सिद्धांतों को जान करके अगर पालन करना शुरू करेंगे तो हमें क्या होगा? अवश्य रक्षिबे कृष्ण विश्वास पालन। इहा होते कृष्ण लागे सुदृढ़ मानस। अपना मन, अपना चेतना, अपना चित्त भगवान में लगेंगे। हम्म, तो इस प्रकार हमें देखना है, भक्ति भावुकता नहीं है। इसी के, इसी श्लोक के तात्पर्य में इस बारे में बताए हैं। भक्ति भावनात्मक चिंतन या काल्पनिक काल, काल्पनिक उर्मी नहीं है। इसी श्लोक के तात्पर्य में श्रील प्रभुपाद बता रहे हैं, भक्ति कोई मनगढ़ंत विषय नहीं है और एक कोई भावना नहीं है। अभी भावना किस तरह के हैं? भावना बहुत तरह के हैं, उसमें से एक दो हम देख सकते हैं, सद्भावना है, दुर्भावना है। सद्भावना भी भक्ति नहीं है। मैं एक क्लास सुन रहा था तो क्लास में बताया है ये भक्ति नहीं है, क्या है? कोई भावुक भक्त वृंदावन गए, कृष्ण बलराम जी के सामने, राधा श्याम सुंदर के सामने खड़े हुए, अपना आराम से खड़े होकर आराम से भगवान के दर्शन कर रहे हैं। बाद में आके बहुत खुद ही खुद ही खुद मुस्करा रहे हैं, भगवान से बातें कर रहे हैं। फिर आके बोल रहे हैं, मैं आज राधा श्याम सुंदर के सामने खड़ा रहा, उनसे मैंने बातें किया, राधा श्याम सुंदर मुझे बोले, मेरे सेवक आप वृंदावन आ गए मेरे दर्शन करने, वाह मैं खुश हो गया। ये क्या है? भाव, भावना, ये भक्ति नहीं है। तो भक्ति क्या है फिर? ये अगर भावना है, भाव है, किसी के मन में भाव हो सकता है, मैं भगवान से प्रार्थना की, भगवान एक व्यक्ति है, हमें बात करनी चाहिए भगवान से। तो अगर इस तरह की कोई बात अगर किए भगवान से और वो उनको ये फीलिंग हुआ तो गलत क्या है? लेकिन शास्त्र क्या बताते हैं, सिद्धांत क्या बताते हैं कि ये भक्ति नहीं है, ये केवल भावना है। तो भक्ति क्या है फिर? भक्ति है कि आज बड़े दिनों बाद मैं वृंदावन गया और जाके कृष्ण बलराम के परिक्रमा मार्ग में बहुत सारे सूखे पत्ते पड़े थे और मेरे को बहुत बड़ी कृपा हुई वहाँ के एक सेवक के मुझे झाड़ू दिया और मैंने परिक्रमा मार्ग के चारों ओर मैंने झाड़ू लगाया। तुमने क्या सेवा किया वो मैटर है, वो भक्ति है। भक्ति को हमें समझना है बारीकी से। भक्ति बहुत ऊंचा स्तर की विषय है, वस्तु है। तो ये भक्ति है कि मैं मंदिर में जाके भगवान के सुविधा के लिए, भगवान को प्रसन्न करने के लिए, भगवान के भक्तों के लिए एक छोटा सा नगण्य सा सेवा किया है, ये भक्ति है। और मैं भगवान से बात किया है, भगवान बड़ा प्रसन्न हो गए। हाँ? ये भक्ति नहीं है। और इस प्रकार के भावना मन में रखेंगे तो क्या होंगे, हमारे मन में आलसता और बढ़ेगा, आलसीपन और बढ़ेगा। क्यों? भगवान के बिस्तर में बैठ करके भगवान के चिंतन करेंगे ब्रह्म मुहूर्त, और भगवान सपना में आकर के मेरे सामने बांसुरी बजाएंगे और मैं दर्शन करूंगा। भगवान तुम्हारे नौकर नहीं है, हम भगवान के सेवक हैं। हमें ये चीज़ लास्ट वीक के चर्चा में ही हुआ था, हम भगवान के सेवक हैं, दास हैं, और हम दास हैं, इसमें गर्व करना है हमें। जब तक हम उसमें गर्व फील नहीं कर रहे हैं कि हम दास हैं, तब तक हमारे सेवा एक्सेप्टेबल नहीं हो पाएगा। और उसका प्रोसेस चैतन्य महाप्रभु बताए हैं, आचार्यों ने बताए हैं। इस श्लोक के, हाँ, उसके टीका में श्रील भक्तिविनोद ठाकुर बहुत बहुत सुंदर तरीके से सारे चीज़ उनके अमृत वर्षिणी टीका में बताए हैं इस विषय में। तो हमें इस चीज़ को बारीकी से समझना है। भक्ति में हम आ गए, नाम अपना दर्ज कर दिया, गुरु प्राप्त हो गया, कनेक्शन हो गया, इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई हो रहा है, सब कुछ ठीक है, चमक रहे हैं, नहीं, अपने आप हम कनेक्ट किया है और चमकाना हमारा काम है। गुरुदेव के साथ जोड़े, गुरुदेव भगवान का रास्ता हमें बता दिए हैं, गुरुदेव हमें एक्सेप्ट किया है। हम अगर कुछ लेके आएंगे तो वो ऑथोराइज्ड देंगे कृष्ण को अर्पण करने के लिए, पर लेके जाने का काम किसका है? हमारा है।
ये भक्ति है और इसको हमें समझना है। जब तक हम ये नहीं समझेंगे तब तक हमें क्या होगा, उत्साह के साथ करते रहेंगे, पर उत्साह से उत्साह से उत्साह बढ़ते नहीं रहेंगे। उत्साह के लिए हमें उन्नत स्तर की स्वाद चाहिए और वो स्वाद अगर नहीं मिल पाएगा तो हम वही के वही रह जाएंगे। लेकिन हमें प्रयत्न करना है सिस्टमेटिकली। तो इसके बाद क्या बोलते हैं, नियामक सिद्धांतों के अनुसार कर्म करना, तत्तत् कर्म प्रवर्तनात्। अभी तत्तत् कर्म क्या है, ये तत्तत् कर्म के बारे में श्रीपाद रूप गोस्वामी प्रभुपाद बताए हैं। तत्तत् कर्म में बहुत बहुत सारे कर्म है। तत्तत् कर्म है शास्त्रों के सिद्धांत के अनुसार ऐसे कर्म करो जो कृष्ण भक्ति के अनुकूल हो। हाँ, भक्ति रसामृत सिंधु में बताते हैं, अन्नाविलासिता शून्यम ज्ञान कर्मदनावृतम आनुकूलेन कृष्ण अनुशीलनम। क्या है? भक्तिरुत्तम। तत्तत् कर्म प्रवर्तनात् हमें ये करना है। आन आ, सारे प्रकार के जो अभिलाषाएं हैं उसको छोड़ के ज्ञान कर्म आदि के चंगुल से बच के कृष्ण सेवा के अनुकूल जो कर्म है वो कर्म हमें करना है। तभी हमारा ये जो उत्साह है ये निश्चय के साथ आगे बढ़ेंगे, धैर्य के साथ लगे रहेंगे, तब जाके हमें इसका जो आश्वासन इस श्लोक में दिखा रहे हैं शुद्ध भक्ति, तब हम प्राप्त कर पाएंगे। और इसका क्या है चौथा में, नियामक सिद्धांतों को पालन करना है। और इसके साथ साथ एक एडिशनल क्या दिया है, अभक्तों की संगत से दूर रहना है, क्योंकि ये हमारे लिए बहुत बड़ा एक बाधक है, अभक्तों की संग। और साथ साथ पूर्ववर्ती आचार्यों के पदांक को अनुसरण करके हम इस तरह से अगर कृष्ण अनुकूल में कार्य करेंगे, हाँ, वरिष्ठ भक्तों के आश्रय में रह करके, उनके गाइडेंस में रह करके जब हम ये इस प्रकार प्रयास करेंगे, तब हमें इसका फल किस तरह से प्राप्त हो सकता है?
जैसे कि चैतन्य महाप्रभु बोले, एक कृष्ण नाम है, एक बार कृष्ण नाम लेने से जो फल प्राप्त हो सकता है जीव के पास पूरा जिंदगी में इतना पाप करने की शक्ति नहीं है। ये केवल पॉसिबल तभी है जब हम गुरु कृष्ण के आश्रय में रह करके उनके आदेश अनुसार हम सेवा का प्रयत्न करेंगे। ठीक है, और कुछ इस विषय में चर्चा? सॉरी प्रभु, हाँ
So, ask any questions?
तो मुरलीनाथ प्रभु कुछ क्वेश्चन के बारे में पूछ रहे हैं, अगर कोई किसी को प्रश्न है तो इस बारे में हम देख सकते हैं।
किसी कोई प्रश्न है तो।
मुझे आपने बोला कि गुरु।